परिचय राधा, प्लाटफॉर्म पर भीर देखो हाँ सीताज जनसंख्या कितनी चिंता जनकदर पर बढ़ रही है तुम्हें पता है, भारत की जनसंख्या एक तशमलव दो अरब को पार कर चुकी है हाँ, और यदि जनसंख्या का बढ़ना इसी तरह से जारी रहा, तो हम हमारी सारी बुनियादी जरूरतों से वन्चित रह जाएंगे हर किसी को परिवार नियोजन के महत्व को समझना चाहिए हाँ, किन्तु इसके लिए हर किसी को जनन स्वास्थे और जन्म नियंतरन का बुनियादी ज्यान होना चाहिए परिवार नियोजन में जनन स्वास्थे के ज्यान की क्या भूमिका है? अच्छा, आओ मैं तुम्हें जनसंख्या विस्पोट को रोकने में जनन स्वास्थे और इसके महत्व की जानकारी के बारे में विस्तार से बताऊंगी उद्देश्य इस पाठ के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे विभन जनन समस्याओं और कारे नीतियों की पहचान करना अआटि को समझना योन संचारत संक्रमित रोगों की जानकारी प्राप्त करना बंधिता के कारनों को समझना जनन स्वास्थ्य जनन स्वास्थ्य न केवल जनन रोग या अशक्तता से मुक्ति की, बलकी संपून शारीरिक, मानसिक और समाज कल्यान की एक अवस्था है. जनन स्वास्थे का सरुकार जीवन की सभी अवस्थाओं में जनन प्रक्रियाओं, कार्यों और प्रणाली से है जनन स्वास्थे समस्याएं जनन स्वास्थे कार्यनीतिया संपून जनन स्वास्थे के लक्ष की प्राप्ति हेतु एक राश्ट्र स्तरिय रणनीति का अनुसरण किया जाता है इसमें विभिन कारिक्रम शामिल हैं जैसे परिवार नियोजन कारिक्रम उननीस सो एक्यावन जनन एवं बाल स्वास्थिसे वाकारिक्रम विद्यालेओं में यौन शिक्षा प्रावधान स्वच यौन क्रियाओं और यौन संचारित यानी संक्रमित रोगों की जानकारी का प्रबंध लोगों को जन्म नियंत्रण के विकल्पों स्तन्पान के महत्व आधिकी शिक्षा उल्प वेधन यानी इमेन्यो सेंटेसिस पर वैधानिक प्रतिबंद जनसंख्या विस्वोट जनसंख्या विस्वोट के कारण व्यापक स्वास्थय सुविधाएं मात्र मृत्युदर में कमे मात्र मृत्युदर प्रस्वावस्था के दोरान एक वर्ष में होने वाली मात्र मृत्यु की संख्या तथा उसी वर्ष में जन्मे जीविद बच्चों की संख्या का अनुपात है शिशु मृत्युदर में कमे शिशु मृत्युदर एक वर्ष के अंदर मरने वाले बच्चों की संख्या को उस वर्ष जन में जीविद बच्चों की संख्या से विभाजित करने को दर्शाता है मृत्युदर में कमी समय की एक निश्चित अवधी के दोरान, एक निश्चित क्षेत्र की जनसंख्या में होने वाली मृत्यू का अनुपात है सामान्य तह प्रतिवर्ष एक हजार लोगों में से होने वाली मृत्यू की संख्या के रूप में इसकी गणना की जा सकती है जन्मनियंत्रण जन्मनियंत्रण के उपाई दो प्रकार के हो सकते हैं प्राकृतिक विधिया, प्रित्रिम विधिया राश्टुस्तर पर जन्मनियंत्रण के विभिन कारिक्रम शुरू किये गए हैं जैसे, विवाह की वैधानिक आयू बढ़ा कर स्त्रियों के लिए 18 वर्ष और पुर्षों के लिए 21 वर्ष करना दमपत्यों को छोटे परिवार के लिए प्रोचाहन हम दो हमारे दो को बढ़ावा जन्मनियंत्रण की प्राकृतिक विधिया प्राकृतिक विधियां दिम्ब एवं शुक्राणू के मिलने की संभावनाओं के परिहार के सिध्धान्थ पर कारे करती हैं वे इस प्रकार हो सकती है आवधिक साइयम इस विधि में दमपत्ती आवर्त चक्र से 10 से 17 दिनों तक जिसके दोरान डिम्बोत सर्जन की संभावना रहती है संभोग से परहेज करते हैं बाह्य, स्खलन या अंतरित मैथुन इस विधि में वीर्य सेचन से बचने के लिए पुरुष साथी स्खलन से ठीक पहले यौनी से अपना लिंग बाहर निकाल लेते हैं स्तन्यकालीन अनावर्त इसका ताथपर उस अवधी से है जिसके दौरान मा बच्चे को स्तनपान कराना जारी रखती है और इस दौरान गर्वधारन की आवधिक संभावनाएं प्रायह नगण्य रहती है जन्म नियंत्रन की कृत्रिम विधिया रोध विधी रोधक साधनों के माध्यम से अंडानू और शुक्रानू को भौतिक रूप से मिलने से रोका जाता है उदाहरन कंडोम ये रबर या लेटेक्स के बने होते हैं जिनसे पुरुषों के लिंग या स्त्रियों की यौनी या गर्भाशय ग्रीवा को मैथुन से ठीक पहले ढखा जाता है इसके फल स्वरूप स्त्री के जनन मार्ग में शुक्रानू का प्रवेश नहीं हो पाता है डायफ्रम यानी तनुपट गर्भाशय ग्रीवा टोपी वॉल्ट अन्तह गर्भाशय युक्तिया ये युक्तिया विशेशग्यों द्वारा यौनी मार्ग से गर्भाशय में लगाई जाती है ये शुक्रानू की भक्षकानू क्रिया यानी पैगोसाइटिस बढ़ा देती है जिससे शुक्रानू की गतिशीलता तथा निशेचन क्षमता कम हो जाती है गर्भ निरोधक गोली प्रोजेस्टेरॉन अत्वा प्रोजेस्टोजन एस्टोजन के सम्मिश्रण की छोटी खुराकों के रूप में उपलब्ध ये गोलिया आर्तव काल यानी साथ दिन की अवधी को छोड़ कर रोज ली जा सकती है ये अंडोज सर्जन और रोपण को संदमित करती है टीके के रूप में गर्भ निरोधक प्रोजेस्टोजन अकेले या फिर एस्टोजन के साथ सम्मिश्रण में टीके या त्वचा के नीचे अंतरोप यानी इंपलांट के रूप में दिये जाते हैं शलक्रिया विधिया इन्हें बंध्यकरण भी कहा जाता है ये विधिया गर्भ धान से बचाव की अवधी विधिया यानी टर्मिरल मेथद्स हैं ये दो प्रकार की होती हैं शुक्रवाहक यानी उच्छेदन वैसिक्टो में इसमें शुक्रवाहकों के एक छोटे भाग को हटा दिया जाता है नलिका उच्छेदन इसमें डिम्ब वाहिनी के एक छोटे भाग को हटा दिया जाता है सगर्भता का चिकित्सिय समापन गर्भावस्था पून होने से पहले जान बूजगर या स्वेचिक रूप से गर्भ के समापन को चिकित्सिय सगर्भता समापन या प्रेरित गर्भपात कहा जाता है भारत सरकार ने चिकितसिय सगर्भता समापन के दुरुपियोग को रोकने हेतू इसे कुछ सक्त शर्टों के साथ 1971 ईसवी में कानूनी स्वीक्रिती प्रदान कर दी थी सगर्भता की पहली तिमाही अर्थाद बारह सप्ताह की अवधी के दौरान चिकेट्सीय सगर्भता समापन को अपेक्षा कृत अधिक सुरक्षित माना जाता है। यौन संचारित रोग सहवास जन्य रोगों या संक्रमनों को सामोहिक रूप से यौन संचारित रोग कहा जाता है। सुजाक, उपदंश यानी सिफिलिस, जननिक परिसर्प, क्लेमिडियता यानी क्लेमिडियासिस, लेंगिक मस्से, ट्राइकोमोन सता यानी ट्राइकोमोनियासिस, यक्रत शोथ बी और एड्स संचरन की विधी, रक्ताधान, असुरक्षित सहवास, संक्रमित सुईयों और शल्य उपकरणों का साजह प्रयोग, संक्रमित मा से बच्चों को, यौन क्षेत्रों में लक्षन, हुजली, तरल्पदार्थ का स्राव, दर्द, सूजन, जटिलताएं यानी समस्याएं, शुरोणी शोथ जरोग, गर्भपात, मृत शिशुजन्म, अस्थानिक सगर्भता, बंधिता, जनन क्षेत्र में कैंसर, रोक्थाम, अंजान व्यक्ति या बहुत से व्यक्तियों के साथ यौन संबंध से बचें, सहवास के दौरान हमेशा कंडों का उपियोग करें, संदेह की स्थिती में आरंभिक जाच और संपूर्ण चिकित्सा से समस्याओं से बचाव हो सकता है, बंधिता डिम्ब वाहिका अंतरण, अंतह कोशकिय शुक्राणू निक्षेपन यानी इंट्रा साइटोप्लास्मिक स्पर्म इन्जेक्शन, प्रत्रिम वीर्यसेचन यानी आर्टिफिशल इंसामिनेशन, इस विधी में प्रयोगशाला में अनुरूपी परिस्थितियों में पत्नी या दातास्त्री के डिम्ब और पती या दाता पुरुष के शुक्राणू एककत्र कर, उन्हें युगमनज का निर्मान करने हेतु प्रेरित किया जाता है, फिर इन युगमनज या भूनों को डिम्ब वाहिनी नली या गर्भाशे में स्थानांतरित कर दिया जाता है, युगमक अंतह डिम्ब वाहिनी नली स्थानांतरण इस विधी में दाता के डिम्ब को दूसरी स्त्री की डिम्ब वाहिनी नली में स्थानांतरित कर दिया जाता है, अंतह कोश की य शुक्राणू निक्षेपन इस विधी में प्रयोग शाला में एक शुक्राणू सुई के जरिये सीधे अंडाशय में निक्षेपित कर दिया जाता है कृत्रिम वीर्य सेचन इस तक्नीक में पती या किसी स्वस्थ दाता से लिये गए शुक्राणु को कृत्रिम रूप से स्त्री की योनी अथ्वा गर्भाशे में डाला जाता है क्या आप जानते हैं? लोयोला युनिवर्सिटी शिकागो स्ट्रिच स्कूल अफ मेड्सिन के जनन अंतसराव विज्ञान विभाग के निदेशक के अनुसार शुक्राणु पर लैप्टॉप कम्प्यूटरों से उत्पन ताप का नकारात्मक प्रभाव पढ़ सकता है अंड कोश के निकट ताप शुक्राणु को क्षती पहुचा या मार सकता है, जिसके फल स्वरूप शुक्राणु की संख्या या गतिशीलता में कमी या फिर पून बंधिता भी आ सकती है इसलिए शुक्राणू को क्षती से बचाव हेतू लाप्टॉप को हमेशा मेज पर रखना चाहिए सारांश आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संग्षेप में दोहराएं जनन स्वास्थिका तातपर जनन की सभी अवस्थाओं अर्थात शारेरिक भावनात्मक व्यावहारिक और सामाजिक पहलूओं के कल्यान से है स्वास्थ की बेहतर सुविधाओं तथा जीवन के रहन सहन की बेहतर परिस्थितियों के कारण जन संख्या में विस्पोटक वृद्धी को बढ़ावा मिला जन्म नियंत्रण के लिए विभिन गर्भ निरोध को पाए अपनाए जा सकते हैं चिकित्सी सगर्भता समापन आम तोर पर बलातकारों संयोगिक सहवास आदिके कारण होने वाली अन्चाही सगर्भता से छुटकारा दिलाने हेतु किया जाता है वहीं MTP की यह क्रिया उस थिती में भी की जा सकती है जब गर्भावस्था का जारी रहना मा या भ्रून अथवा दोनों के लिए हानिकारक अथवा घातक हो सहवास के कारण संचारित होने वाले रोग या संक्रमन यौन संचारित रोग यानी STD कहलाते हैं दो वर्षों तक बिना किसी सुरक्षा के सहवास के बाद भी गर्भाधान अथवा संतान उत्पती न हो पाने की स्थिती बंधिता कहलाती है